नमस्कार दोस्तों आप सभी का जोती शूर्जा में बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में हम अपनी पुरानी सीरीज पर ही फिर से आते हैं आज हम बात करेंगे सेटरन लाइन की जिसे भागय रेखा बोला जाता है जिसे धन रेखा बोला जाता है उसके लिए पीछे मैंने 6-7 वीडियो डाली हुई है अगर आप उन्हें देखना चाहते हैं तो उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे उसी टॉपिक के उपर आज हम बात करेंगे कुछ उसका पार्ट जो है वो बाकी है आज की वीडियो में हम उस अगले पार्ट की बात करेंगे कि शनी रेखा जो है वो अगर और किसी प्रकार से होती है तो आज हम उसकी बात करने वाले हैं कि अगर वो हमारे हाथ में अलग-लग प्रकार से होती है तो वो क्या इफेक्ट देती है चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं शनी रेखा के अगले प्रकारों के बारे में पिछली वीडियो में हमने बात की थी कि अगर हमारी भागे रेखा जो है वो माउंट्स पर इस प्रकार से जा रही हो इस प्रकार से ये शनी माउंट के उपर जा रही है इसी को ही भागय रेखा बोला जाता है और अगर इस प्रकार से सुर्या के परवत तक पहुँच रही हो और इसी प्रकार से अगर वो बुद्ध के परवत पर पहुँच रही हो या फिर जुपीटर के माउंट जिसे हम ब्रस्पती का परवत कहते हैं अगर वहाँ पर पहुंच रही हो तो क्या effect देती है पर आज की वीडियो में ये concept थोड़ा सा different होने वाला है आज हम बात करेंगे कि अगर शनी रेखा से निकल कोई कोई ब्रांच उसकी कोई ब्रांच अगर आगे सूर्य के परवत पर या प्रस्पती के परवत पर या बुद्ध के परवत पर पर पहुंच रही हो तो वो क्या effect प्षी देती है शबसे पहले आज हम बात करेंगे कि अगर कोई ब्रांच वो भागे रेखा से निकल कर सूर्य के पर वुद्ध तक पहुंचती है तो इसे क्या से हम ले सकते हैं यह बहुत एक अच्छा योग माना जा सकता है अगर सूर्य के पर वतन सूर्य के परवत यह इसलिए important माना जाता है क्योंकि यह दर्शाता है कि आपका connection जो है वो public के साथ हो सकता है, public dealing के लिए यह एक बहुत ही अच्छा योग है, आपके साथ public का connection कैसा रहेगा, आपके साथ लोगों का behavior कैसा रहेगा, आप लोगों के साथ कैसा विवहार करेंगे, यह उसका योग माना जाता है, इसके साथ हम यह कह सकते हैं कि ऐसा व्यक्ति बहुत नाम, बहुत प्रसिद्धी, बहुत ही famous होगा, और इसलिए यह line mostly जो है, वो politicians के हाथों में देखी जाती है, और इनको बहुत ही अच्छा नाम मिलता है, public में इनकी पहचान बहुत अच्छी होती है, इनक जो है, यह भागया रेखा से निकलनी चाहिए, यहां मैं आपको एक example देती हूँ, कि यह हमारी है, यह heart line है, इसको यहां पर heart line से इसका कोई connection नहीं है, इसे हम अलग से एक तरीके से देखेंगे, इसका heart line से कोई सीधा connection नहीं होगा, क्योंकि यह heart line को काटकर ऊपर की तरफ जा रही है, प्रन्तु इसे हम इस प्रकार से नहीं देखते हैं, इसको हम अगर यह इस प्रकार से उपर की तरफ भी निकल रही है, heart line से अगर इस प्रकार से निकल रही है, और यह हमारी heart line है, तब भी इसे एक अच्छा योग माना जाता है, यह उसी प्रकार से ही effect देगी, जिस प्रकार से मैंने आपको पहले बताया है और ये जो है हमारी brain line है इसी प्रकार से ये जो effect है उसका कायम रहेगा कहीं भी change नहीं होगा प्रन्तु इसके लिए सरफ एक ही condition है वो ये है कि ये भागय रेखा से निकलती हुई रेखा होनी चाहिए तो आप confused नहों कि ये रेखा यहां से इसको काट रही है यहां से हाट लाइन को काट रही है इसका effect जो है वो बिलकुल अलग तरीके से होगा इसमें अगर वो हाट लाइन को काट रही है या brain line को काट रही है तो कोई फरक नहीं बढ़ता तो आगे चलते हैं अगले हमारे योग की बात करते है अगर कोई रेखा इसी प्रकार से भागय रेखा से निकल कर बुद्ध के परवत तक इस प्रकार से पहुँचती है तो इस योग को हम बहुत अच्छा योग मानते है ये भी उसी प्रकार से जिस प्रकार से सूरे की रेखा निकलती है और उसे भी अच्छा माना जाता है इसी प्रकार से बुद्ध की रेखा को भी अगर वो भागे रेखा से निकलती है तो उसे बहुत अच्छा माना जाता है ऐसे व्यक्ति बिजनस के क्षेतर में बहुत ही तर है कि ये लोग जो होते हैं ये काफी जादा समझदार लोग माने जाते हैं ऐसे व्यक्ति बहुत ध्यान से लिमिट में और प्लैनिंग के साथ काम करते हैं क्योंकि ये लोग बहुत समझदारी से काम करते हैं तो इसे अच्छा माना जाता है ये चीज जो है इन्हें काफी सक्स बיזसदिलाती है ऐसे विक्ति जो होते हैं जिनीकि इस प्रकार का योग बनता है वो बहुत अच्छा बिजनस करते हैं क्यूंकि बिजनस में वो बहुत ही अच्छे से डिसीजन लेते हैं वो वो सोच समझ कर हर काम चलिए अगले बात करते हैं अगले योग की अगला हमारा योग इस प्रकार से है ये हमारी हाट की लाइन है और ये हमारी जो है भागय रेखा और अगर भागय रेखा इस प्रकार से हाट की लाइन से जुड़ जाती है जाकर इस प्रकार से यहां मैं आपको ड्रॉ करके बता अगर भागे रेखा इस प्रकार से हार्ट की लाइन के बीश में मर्ज हो जाए और जुपिटर के माउंट तक पहुंचे ये एक बहुत ही अजीब सा योग है इसे मान सकते हैं कि ऐसे व्यक्ति जो होते हैं वो बहुत जादा एफेक्शनेट हो जाते हैं अपने प्यार के प्र जादा नहीं मानते क्योंकि ऐसे व्यक्ति जो होते हैं उनकी एक्सपेक्टेशन भी काफी जादा हाई हो जाती हैं अपने ओपोजिट के साथ अगर वो रहते हैं तो उनसे बहुत एक्सपेक्ट करते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ अगर वो रहते हैं तो भी बहुत मानना जाता है और कहीं कहीं से बुरा माना जाता है कई बार तो ये भी देखा गया है कि ऐसे व्यक्ति अपने प्यार को और अपने बिजनस को कमबाइन करके चलते हैं वो एक दूसरे से इन चीजों को अलग नहीं कर सकते यानि कि जब वो बिजनस करते हैं तो उनके मन में घर का ख्याल रहता है अपने जिससे वो प्यार करते हैं उसका ख्याल उनके मन में रहता है और जब वो किसी के साथ होते हैं तो उनके मन में बिजनस चलता रहता है तो ये दोनों चीजों के बीच में बैलन्स इनके लिए बनाना काफी हद तक मुश्किल हो जाता है जो इनके तो तो बूした योग बात अच्छा भी हो सकता है क्योंकि ऐसे स्य imagine की some are infra tu haptate, किसी का कपी बुरा नहीं, भागयाय भिपीटर we that take some to milestones जुपीटर के मांट पर जब भागयायरेखा पहुंचती है, तो उसे हम कहीं किसी हद-तक अच्छा मानते हैं and the heartline जब Jupiter के mount तक पहुँचती है तो वो भी व्यक्ति को काफी नरम दिल बनाती है तो ये जो योग है ये बाकी के science पर भी depend करेगा, बाकी रेखाओं पर भी depend करेगा अगर बुद्ध का परवज जो है वो अच्छे तरीके से develop है तो ऐसे व्यक्ति को balance मिलने के chances परवतों को जरूर देखें, तब ही prediction करें चलिए आगे बात करते हैं आज के last Saturn Line के topic की हम देखते हैं कि कई बार Saturn Line जैसे हमारी इस प्रकार से शनी की रेखा जा रही है और छोटी छोटी बारी एक बार एक रेखाएं निकल कर इस प्रकार से शनी की तरफ कहीं न कहीं से निकल रही होती है और कई बार वो उसको touch कर रही होती है कई बार वो उसको cross करती है वैसे तो हर रेखा की देखिए अलग-अलग हम इसको describe कर सकते हैं प्रंथू मैं ऐसी रेखाओं की बात कर रही हूँ जो बहुत कई बार बारीक होती हैं और उसको हलका हलका टाच करती है या कई बार नहीं भी टाच करती प्रंदु उनका जो बहाव है वो शनी की रेखा की तरफ होता है तो ये रेखाएं क्या कहती हैं ये जो छोटी छोटी रेखाएं हैं वो दर्शाती हैं कि आपके उपर कई सारे लोगों का control है और आपके ऊपर कई सारी ऐसी tensions और ऐसी problems आपको face करनी पड़ सकती हैं जो आपके career को आपके भागय को काफी हद तक slow down कर सकती है और आपको इनके ऊपर विजय प्रापत करनी होगी नहीं तो आपकी life जो है वो काफी रुक जाएगी कई बार देखा गया है कि यह जो रिखाएं हैं वो एक प्रेशर क्रियेट करती हैं जो आपको भागया को आगे नहीं बढ़ने देता इसलिए इन लाइन से बचके रहने की जरूरत होती है और इनको समझने की जरूरत होती है यह बहुत छोटी-छोटी अब्स करके हम लाइफ में काफी तरक्की हासिल कर सकते हैं तो हमें इससे निजात मिल सकती है इस प्रॉब्लम से आपको हाथ में देखकर इससे समझना जरूर होगा क्योंकि यह एक मेजर प्रॉब्लम बन सकती है देखने में काफी छोटी लगती है और हमें लगता है कि यह हमारी भागे रेखा को टच नहीं कर रही तो यह problem create नहीं करेंगी प्रन्तु जब किसी रेखा का जो भाव है वो भागे रेखा की तरफ होता है तब भी वो problem दे सकती है तो इन छोटी-छोटी दिक्तों को आप अपने होसले से अपनी विलपार से और छोटी-छोटी उपायों से ठी तो आज की वीडियो में इतना ही आज हमने बात की है कुछ भागे रेखा की अगले टॉपिक्स के बारे में आने वाले वीडियो में हम इसे continue रखेंगे आज की लिए इतना ही बहुत-बहुत धन्यावादा